हेलो गाइस, कैसे हो? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Galaxy Z Flip 3 5G mobile के बारे में, जो कि काफ़ी अमेजिंग मोबाइल है और इसी के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ सिंपल भाषा में। पूरी इसकी जो पूरी डिटेल है वो इस वीडियो के अंदर आपको देने वाला हूँ। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अनूप कुमार, आप देख रहे हैं anuaktechnicalshow. So guys, video start करते हैं। सो गाइस, जब आप इसे नॉर्मल मोबाइल की तरह यूज़ करते हो तो इसका जो साइज़ है काफ़ी अच्छा है, और जब आप इसे फ्लिप कर लेते हो ये छोटा तो हो जाएगा, लेकिन फ्लिप करने के बाद जो इसकी मोटाई होगी वो ज़्यादा हो जाएगी। ये तो आपको पता ही है, जब इसे नॉर्मल में यूज़ करेंगे तो ये बिल्कुल सीधा जो नॉर्मल साइज़ है वो रहेगा। अगर हम इसे फ्लिप कर देंगे साइज़ होगा वो डबल हो जाएगा, ये मोटा ज़्यादा हो जाएगा क्योंकि ये डबल हो जाएगा फ्लिप होने के बाद। जब आप इसे फ्लिप करके रखते हैं तो उसमें भी आपको काफ़ी अलग अलग फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। 1.9 इंचज़ की कवर डिस्प्ले यहाँ पे आपको बैक साइड में देखने को मिलती है। उसी डिस्प्ले के अंदर आपको अलग अलग फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। इसी डिस्प्ले के अंदर आपको जो टाइमिंग वगैरह है वो तो है ही, लेकिन इसके अंदर जो है आप पिक्चर्स वगैरह भी देख सकते हैं। और आप जो है इसी बैक कैमरा से जो है इस डिस्प्ले के अंदर आप देख के जो है वो जो सेल्फी हम क्लिक करते हैं तो वो आप सेल्फी भी ले पाओगे ईजिली। जो है आप मोबाइल फ्लिप करके ही जो है आप सेल्फी भी ले पाओगे। और जो यहाँ पे जो साइड में जो डिस्प्ले दी गई है, कवर डिस्प्ले जो दी गई है, इसी के अंदर जो है आपका कैमरा यहाँ पे आपको आपकी जो पिक्चर होगी वो शो होगी। और यहाँ पे आपके सामने दो कैमराज यहाँ पे बैक साइड में दिए गए हैं, जो कि 12 megapixel ultra wide angle camera यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। साथ ही यहाँ पे 12 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड एंगल यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। साथ ही यहाँ पे एक फ्लैश भी दी गई है। और नीचे की साइड जो सेंटर में बीच में जो है इसकी ब्रांडिंग दी गई है सैमसंग की। जब आप इसे फ्लिप करते हो तब ये आपको यहाँ पे ब्रांडिंग देखने को मिलती है सैमसंग की। और यहाँ पे जो बैक साइड से जो कैमरा है यहाँ पे कुछ इस प्रकार से डिजाइन है, दो कैमरा यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। एंड यहाँ पे आपको कवर डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, बाकी इसके पीछे की साइड कुछ नहीं है। तो अगर आप इसे अनफ्लिप रखते हो तो सबसे पहले यहाँ पे बात आती है डिस्प्ले की। तो यहाँ पे silky smooth scrolling with 120 gigahertz की यहाँ पे आपको 6.7 इंच की यहाँ पे आपको डायनेमिक एमोलेड 2x की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। और साथ ही यहाँ पे इन डिस्प्ले कैमरा जो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपको 10 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। और मोबाइल के साइड में जो आपको पार्ट्स देखने को मिलते हैं, यहाँ पे आपको एक साइड में सिम ट्रे यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है और दूसरी साइड यहाँ पे आपको पावर का बटन देखने को मिलता है। उसी के अंदर जो है आपको पावर के बटन के अंदर ही जो है आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलेगा। और उसी के साथ जो है वॉल्यूम अप डाउन के बटन्स यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। और अगर आप नीचे की साइड से इस मोबाइल को देखते हो तो नीचे की साइड आपको देखने को मिल जाता है स्टेरियो स्पीकर एंड यहाँ पे चार्जिंग पोर्ट एंड माइक्रोफोन। यहाँ पे जो मेरे पास मोबाइल नहीं है इसलिए मैं कंफर्म नहीं कह सकता। यहाँ पे जो ईयरफोन का पोर्ट है ये आपको चार्जिंग पोर्ट में ही देखने को मिलेगा, क्योंकि जो अलग से केबल आती है, जैसे मैंने पहले वीडियो भी डाली है उसके अंदर आपने देखा होगा कि चार्जिंग पोर्ट के ही अंदर जो है ईयरफोन का ऑप्शन दिया जाता है, उसके लिए अलग एक वायर दी जाती है, कन्वर्टर दिया जाता है। उसी प्रकार से इसके अंदर भी हो सकता है। तो यहाँ पे नीचे की साइड यहाँ पे आपको तीन ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, microphone and charging port and speaker.
और इसी के साथ आपको यहाँ पे बैटरी की अगर यहाँ पे हम बात करें तो यहाँ पे आपको तैंतीस सौ एम एच की यहाँ पे आपको बैटरी देखने को मिल जाती है। अगर यहाँ पे हम बात करें इसके प्रोसेसर के बारे में तो यहाँ पे आपको फाइव नैनोमीटर का प्रोसेसर क्वालकॉम स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट का यहाँ पे आपको प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। Eight G B RAM and one twenty eight G B storage या फिर two fifty six G B storage यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। अब यहाँ पे ये चीज़ मैंने आपको बताई, अब यहाँ पे एक कन्फ्यूज़न रह जाती है, वो मैं आपको बता देता हूँ क्या है कि यहाँ पे कैमरा जो है मेगापिक्सल सुन के जो है यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि कैमरा बिल्कुल छोटे दिए हैं, लेकिन अगर देखा जाए तो अगर आप आईफोन में कैमरा देखते हो और जैसे कि अदर मोबाइल है रियलमी के चौंसठ मेगापिक्सल अड़तालीस मेगापिक्सल के कैमराज होते हैं, क्या वो आईफोन की बराबरी कर पाते हैं? उनके अंदर मेगापिक्सल तो काफ़ी दिए होते हैं, लेकिन वो आईफोन की बराबरी नहीं कर पाते। उनके अंदर जो मेगापिक्सल दिए होते हैं वो काफ़ी कम दिए होते हैं, लेकिन जो पिक्चर क्वालिटी है आईफोन की वो काफ़ी धमाकेदार है। और यहाँ पे जो इसकी कैमरा की जो मेगापिक्सल दी गई है 12 मेगापिक्सल एंड 12 मेगापिक्सल, तो यहाँ पे भी जो है आपको क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिलेगी, क्योंकि यहाँ पे आपका पैसा लगने वाला है, ऐसी बात नहीं है कि आपको लूट लिया जाएगा। और यहाँ पे जो डिस्प्ले है वो तो आप पूछो ही मत, क्योंकि आप सैमसंग का अगर आपने मोबाइल यूज़ किया है तो आपको पता ही होगा कि सैमसंग की डिस्प्ले तो कमाल ही है। तो यहाँ पर ये मोबाइल है flip mobile Samsung Galaxy Z Flip three five G mobile, यहाँ पर आपको इस प्रकार से देखने को मिल जाता है। और आज की वीडियो बस यहीं पर खत्म करते हैं। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।